अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं झींगे का पुलाव, जिसे आप श्रिम्प पुलाव भी कह सकते हैं, Prawns Pulao कहिए। कितने बढ़िया से मसालेदार और खिले खिले से चावल दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार, घर पर झट पर आसानी से ये रेसिपी बन जाती है। मैंने इसे है ना, हमेशा मैं सी फूड की एक कोकोनट यानी कि नारियल की चटनी के साथ इसे सर्व करती हूँ। उसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो ये देखिए क्या बढ़िया से मज़ेदार से चावल बने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज की पुलाव बनाते हैं। चलिए पुलाव की रेसिपी के लिए मैंने तकरीबन 300 ग्राम जितने झींगे लिए हैं, आप चाहें तो 250 ग्राम तक ले सकते हैं। अच्छा, मेरे जो झींगे हैं वो थोड़े बड़े बड़े आप देख सकते हैं, तो आपको थोड़े कम दिखेंगे, लेकिन आप अगर छोटे लोगे झींगे, जितने ज़्यादा छोटे लोगे उतने ज़्यादा भरपूर दिखेंगे। अच्छा, बीच में से मैंने रग निकाल ली है और इसे 2-3 पानी से धो लिया मैंने और अच्छे से नितार लिया और एक बाउल में डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए उसके साथ साथ 1/4 छोटे चाय का चम्मच नमक, 1/4 छोटे चाय का चम्मच हल्दी, आधा छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा नींबू का रस। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर फ्रिज में 15-20 मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए। जब तक हम आगे की प्रिपरेशन करते तब तक फ्रिज में रहेगा ये। एक पतीली के अंदर तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार। मैं थोड़ा ज़्यादा ही डाल रही हूँ क्योंकि जो प्रॉन्स है इसका तेल तो छूटता नहीं है। तो चलिए अब मैं चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दी हूँ। ये है 3-4 हरी इलायची, 3-4 लौंग, 3 काली मिरी, 2 डांडी दालचीनी की, एक बादियान, आधा छोटे चाय का चम्मच जीरा और 2 तेज पत्ता डाल दीजिए तेल के अंदर और इसे तड़तड़ा जाने दीजिए। इसी के साथ साथ मैं 3 हरी मिर्चियाँ डाल देती हूँ। थोड़ा सा फ्लेवर्स छूटने लगे हरी मिर्चियों का तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ, क्योंकि तेल में तो आ गए ना हरी मिर्ची के फ्लेवर्स। मैं बाद में वापस डालूंगी, आप चाहें तो मत निकालिएगा, एज it is रहने दीजिएगा। अब इसमें 2 मीडियम साइज़ की प्याज डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई करिए जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। आपने वहां तक ही ये प्याज को पकाना है। प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो 1.5 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे भी बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती अदरक लहसुन के पेस्ट की। जब कच्चापन चला जाए तो 3 मीडियम साइज टमाटरों को मैंने छील निकाल लिया और बारीक बारीक काट लिया है, मैं वो डाल देती हूँ और इसे बार बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक थोड़े नम नहीं हो जाते टमाटर। अच्छा, साइड बाय साइड मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि ये है चावल। ये तकरीबन मैंने समझिए ना 300 ग्राम लिए हैं, आप 350 ग्राम तक ले सकते हैं। इसे मैं 2-3 पानी से धो के अभी मैं भिगाने रख रही हूँ, तो जब तक आगे ये चीज़ें बनेगी तब तक ये भीगते रहेंगे। 3-4 मिनट हो चुके हैं टमाटरों को भून के, तो मैं चूल्हा स्लो कर देती हूँ और यहाँ पर हम मसाले डाल देते हैं। तो इसमें डाल दीजिए आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी, आप नमक स्वाद अनुसार डाल सकते हैं या फिर मेरी तरह मैं आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल रही हूँ। 2 छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए। अब आप ये कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। और मैं 2 छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। वैसे वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं है तो मैं 2 डाल रही हूँ। आपका स्पाइसी वाला हो तो कम डालिएगा, और वैसे भी अगर आपका कश्मीरी और आपका ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाना तो आप कम डालिएगा। तकरीबन 3/4 छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए और आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे स्लो आंच पर ढककर तकरीबन 4-5 मिनट तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता और टमाटर अच्छे नम नहीं हो जाते तब तक। चलिए 4-5 मिनट हो चुकी है, आप देख सकते हैं तेल छूट चुका है, टमाटर भून चुके हैं, मसाला भी भून चुका है। और अब ये टमाटर और भी भुना जाएंगे हमारे झींगों के अंदर। तो झींगे जो साइड पर मैरिनेट करके रखे हैं वो सारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए झींगों को मसाले के अंदर फ्राई कर लीजिए। तकरीबन समझिए ना 12-13 मिनट तक भून लीजिए मसाले के अंदर। क्योंकि मसाले के अंदर जब आप भूनेंगे तो ये जो प्रॉन्स है उसका पानी छूटेगा, पानी छूटने के बाद उसका पानी सुखाना भी है आपको और तेल छूटे तक उसे आपने पकाना है। तकरीबन मैंने 12-13 मिनट तक पकाया और हल्का हल्का लगने लगा है तो मैं चूल्हा कर देती हूँ स्लो आंच।
अब कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। मैंने चूल्हा स्लो कर दिया है और आधे नींबू को निचोड़ कर डाल दीजिए। एक बार चलाकर मिक्स कर लीजिए इन्हें। और अब मैं यहाँ पर पानी डाल देती हूँ। तो तकरीबन मेरे जो कप के हिसाब से 300 ग्राम चावल बने थे, वो कप से मैंने मेजर किया था तो उससे 1.75 कप निकले हैं 300 ग्राम। तो मैं उस हिसाब से 2.75 कप पानी डाल रही हूँ, ठीक है ना। अब इसका मिज़ान ऐसा रहेगा कि आप पहले कप एक साइड पर रख दीजिए, उसमें पहले चावलों को भिगाने से पहले उसे माप कर लीजिए वो कप से। अगर आपका 2 कप चावल बन रहे हैं, 2 कप चावल हो रहे हैं तो आप 3 कप पानी डालिए। 3 कप चावल हो रहे हैं तो 4 कप पानी डालिए, समझ गए ना आप। अब इसमें नमक डाल दीजिए चावलों के भाग का। अच्छा, अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए। यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, एक बार चला ली, ये जो झींगे दिख रहे हैं उसे एक एक करके मैं थोड़े निकाल लेती हूँ। नहीं नहीं, आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो इसके लिए निकाल रही हूँ क्योंकि थोड़ा प्रेजेंटेशन के लिए ऊपर रखने के लिए मैंने थोड़े निकाले हैं। आप चाहें तो मेरी तरह निकाल सकते हैं, आप चाहें तो टोटली स्किप कर सकते हैं। और जब अच्छा उबाल आ जाए तो इसके अंदर चावलों को नितार कर इसमें डाल दीजिए और अच्छे इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। जब अच्छा पक जाए और ऑलमोस्ट इसका पानी सूख जाए, ऐसे बीच में 1-2 बार हल्के हाथ से चावलों को चला लीजिएगा। हाँ, ये देखिए अच्छे से ऑलमोस्ट सूख चुका है पानी। चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच। वो जो मैंने साइड पर रखे हैं झींगे, मैं ये ऊपर ये सारे डाल देती हूँ। अगर आपने नहीं निकाले हैं तो ये स्टेप स्किप कर दीजिए।
हरी मिर्चियाँ जो साइड पर रखी है मैं वो डाल देती हूँ। थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया, और नीचे तवा रख दीजिए क्योंकि मेरी पतीली थोड़ी सी पतली है तो मैं नीचे गरम करा हुआ तवा रख रही हूँ। थोड़ी देर मैंने गरम पे रखा था तवे को, अच्छा गरम हो गया तो उसको नीचे रख के ये पतीली ऊपर रख दी। थोड़ा सा पुदीना मैंने ऊपर से डाला है, आप भी चाहें तो डाल सकते हैं। ढक दीजिए और इसके ऊपर कुछ वजन रख के तकरीबन 10 मिनट तक पकने दीजिए। जब 10 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे नीचे से तवा हटा लीजिए और 15 मिनट इसे एज it is रहने दीजिए। मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए खोला था, मैं 15 मिनट एज it is रहने दे रही हूँ। अब 15 मिनट हो गए। अब ये देखिए बढ़िया सी माशाल्लाह हमारी Prawns Pulao पक चुकी है। मैंने इस नारियल की चटनी के साथ जो sea food के साथ मैं हमेशा बनाती हूँ उसके साथ सर्व की थी। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, हरी मिर्च अगर आपने नहीं डालनी है तो आप स्किप कर सकते हैं, आपके पास पुदीना ना हो तो आप ओमिट कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं वो वाला स्टेप। अच्छा, यहाँ पर मैंने है ना मिर्च अपने स्वाद अनुसार डाली है। अगर आप ज़्यादा स्पाइस नहीं खाते हैं तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आप कम डालिएगा, और अगर बहुत स्पाइसी वाली है आपकी लाल मिर्ची का पाउडर तो एकदम कम ही डालिएगा। अब ये एकदम बढ़िया सी चटपटी सी मज़ेदार सी बनी है हमारे पुलाव। देख सकते हैं कितने खुले खुले और खिले खिले से चावल बने हैं। अच्छा, अगर आपको इतनी मसालेदार नहीं चाहिए तो आप धनिया 1 छोटा चाय का चम्मच डालिएगा, 1 छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा, और जो गरम मसाला है वो 1/4 या आधा छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। तो इस तरीके से आपका मसाला कम हो जाएगा अगर आप मसाला कम वाली खाते हैं तो। इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया सी अलग अलग स्टाइल की सी फूड जैसे फिश है, मछली या मच्छी कहिए, और प्रॉन्स के अंदर मैंने रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो ये देखिए क्या बढ़िया सा मज़ेदार सा लग रहा है मेरे पुलाव, प्रॉन्स वाले बड़े बड़े झींगे थे तो बहुत ही टेस्टी है। आप भी ज़रूर बनाइएगा और ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक्स मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके फीडबैक्स बहुत अच्छे लगते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक तो बनता है ना, एक लाइक कर दीजिए, और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।